हे गाइस आपने अभी तक इसके पिछले पार्ट्स नहीं देखे तो अभी जाकर वो देखिए, वरना आपको ये एपिसोड यहाँ पे समझ में नहीं आएगा। और ये एपिसोड जहाँ से ख़त्म हुआ था वहीं से स्टार्ट होता है। फर्स्ट सीन में हमें हमारा मेन कैरेक्टर दिखाया जाता है जो अपने रियल वर्ल्ड में होता है और वो तीन दिन बाद आता है। मतलब तो तीन दिन बाद दिखाया जाता है उसका सीन जो मतलब जहाँ से लौटा है। वो कहता है, मैं किस जगह पहुँच गया? मुझे ऐसा लगता है मैं अपनी धरती पे हूँ, मगर मैं एक जंगल में आ गया। हर बार मैं अपनी धरती या उधर जाता हूँ तो मैं एक अलग ही जगह पर रिस्पॉन होता हूँ। ये बहुत ज़्यादा अजीब बात है, मगर करना एडजस्ट करना पड़ेगा। मुझे स्ट्रांग बनना है तो मुझे ये सब सहन करना होगा और वो अपने रियल वर्ल्ड में अटेंशन होकर वो ढूँढने लग जाता है। फिर वो एक जगह पे पहुँचता है और वो कहता है कि ना, वहाँ पे एक बच्चा होता है। वो बच्चा कहता है, बच्चा उसकी तरफ देखता है और वो उसकी तरफ देखता है। फिर बच्चा चिल्लाता है, मम्मी देखो एक भिखारी आया है, चलो हम कुछ पैसे दे देते हैं। वो कहता है, ये क्या लोग मुझे भिखारी समझने लग गए। फिर सीन शिफ्ट होता है, फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखा जाता है जो हमारा मेन कैरेक्टर कांग युआन होता है, वो यूबिन से कहता है, मेरे को अपना खुद का एक घर खरीदना होगा। वो यूबिन से कहता है और यूबिन कहती है, तुम्हें एक नए घर की ज़रूरत क्या पड़ गई, तुम मेरे घर में रह तो रहे थे। वो कहता है या ना बात तो सही है, मगर मुझे खुद का घर भी तो होना चाहिए, क्योंकि एकदम साफ़ सुथरा, एकदम जैसे हॉस्पिटल में रूम साफ़ होते हैं वैसा ही चाहिए, और इसकी बड़ी मजबूत दीवारें हों, मुझे ऐसा घर चाहिए। मैं बाकी मुझे तुम्हारे घर में कोई दिक्कत नहीं, मगर मुझे खुद का भी तो घर चाहिए। और ऐसा ही कहता है, मेरा खुद का प्यारा घर, ऐसा वो उसे कहती है। चलो ठीक है, मैं तुम्हें दिलवाने की पूरी कोशिश करूँगी। फिर जो यूबिन होती है वो उसे चिढ़ाते हुए कहती है, मान लो बाई चांस तुम घर खरीद भी लेते हो, मगर तुम उसका रेंट पे कैसे करोगे, तुम तो तुम तो कोई काम भी नहीं करते, तुम्हारा जो तुम्हारा रैंक भी ओ स्टार है, तो तुम कैसे मतलब अपने घर का बिजली का बिल और दूसरे भाड़े भरोगे, तुम्हारा घर को तो कोई इलीगल समझेगा। और ये सुन के उसको बहुत ज़्यादा गलत लगता है, महसूस होता है। वो कहते वो कहता है, लगता है तुम गलत समझ रही हो कि मेरे को मतलब मैं कुछ कर ही नहीं सकता। और फिर वो कहती है, तुम गलत समझ रहे हो, मैं ऐसा कुछ कहने का मतलब नहीं था, मैं एक बात बता रही थी तुम्हें। फिर यूमीन अपने कुछ पैसों की मदद से, मतलब जो हमारा मेन कैरेक्टर कांग युआन है, वो कुछ पैसों की मदद से घर खरीद लेता है। वो कहता है आखिरकार मेरे को एक घर मिल ही गया, जिस घर की मदद से अब मेरा मतलब time pass होगा, क्योंकि उसके घर में मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगता था, बहुत अजीब सी फीलिंग आती थी एक लड़की के घर में, ऐसा वो कह रहा होता है। और हमें दिखाया जाता है वो खाना बना रहा होता है अपने लंच के लिए, जिससे वो खाना खा सके, और वो ऐसा ही सोच रहा होता है। वो कहता है मान लो बाय चांस मुझ पर इतना पैसा भी है, मगर मेरे पास घर नहीं है तो फ़ायदा क्या है, और मैं एक एबिलिटी यूज़र हूँ, मेरा रैंक बेशक ही अभी कम है, मगर मैं धीरे धीरे इसको राइज़ करूँगा और आगे बढ़ाऊँगा। फिर जो कांग युआन होता है वो कहता है जो तारे हैं वो अभी भी मुझे देख रहे हैं, इसका क्या मतलब है ये मैं अभी तक नहीं समझा। और फिर वो अपने मन में सोचता है मुझे उनमें से एक स्टार चुनना था और उन उनने मुझे चुनने के लिए खुद कहा था, और मैं मैंने कंफ्यूज होकर फिर भी मैंने एक स्टार चुन लिया, जिस स्टार में मैं मतलब डेडली आर्मी को कंट्रोल कर सकता हूँ, और उसमें मेरे पास इनक्रेडिबल स्ट्रेंथ होगी, जिससे मैं बहुत पावरफुल बंदा बन सकता हूँ। और उसको वो पिक्चर्स याद कर रहा होता है जिससे मैं पूरी जगह का के पर रूल कर सकता हूँ। फिर वो कहता है वैसे भी रेस्कल हो जितना भी लोग हैं, वो ऐसा ही कह रहा होता है कि है ना जितने भी लोग हैं मैं दुनिया में सबसे ज़्यादा स्ट्रांग बनना चाहता हूँ। मतलब थोड़ी देर के लिए उसका दिमाग ख़राब हो जाता है। फिर वो कहता है इस इंसानियत में मैं इंसानियत को मतलब जो वर्ल्ड है उसको डिस्ट्रॉय होने से बचा कर और दुनिया में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट सर्वाइवर बनना चाहता हूँ और उन मॉन्स्टर्स को मारना चाहता हूँ। ऐसा हमारा मेन कैरेक्टर कांग युआन कह रहा होता है। और वो कहता है मेरे पास जितने भी स्टार्स हैं मैं स्टार्स की पावर को एब्जॉर्ब करके और ज़्यादा पावरफुल चॉपर स्टिकर बनना चाहता हूँ। फिर वो चॉप स्टिक्स की मदद से खाना शुरू कर देता है। फिर जो कांग युआन होता है वो यूमिन से कहता है तुम्हारे पास कोई और न्यूज़ है जिससे मेरा कुछ ज़्यादा फ़ायदा हो सके। फिर यूमिन कहती है हाँ मेरे पास एक न्यूज़ है। फिर वो खाना स्टार्ट कर देता है। और फिर वो जो यूमिन है वो कहती है मेरे पास एक न्यूज़ है, जो ली जीटिया है जो मतलब क्लान टीसुआन क्लान का जो मेंबर है उसने एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करी। उसने कहा है बाकुरा Dungeon में जाने के लिए वो बहुत सारे बंदे चूज़ करेगा जो बंदे बहुत ज़्यादा पावरफुल होंगे, उसको उसकी मदद से वो अपनी से, कोरिया की सेफ्टी देख रहा है। तो वो न्यूज़ ऑन कर देता है। फिर वो हमें दिखाया जाता है न्यूज़, वो टीवी ऑन करता है वो बाकुरा Dungeon के बारे में जानने के लिए कि है ना उधर कौन कौन जा रहा है और किस टाइम जा रहे हैं। तो वो देखते हैं नॉर्थ कोरिया में जो रुइंस ओपन हुई हैं तो उसमें जाने के लिए सब तैयार थे। और जो जो टीसुआंग क्लैन है मतलब जो उनकी जो कंपनी है उसमें से वो बहुत सारे बंदे जा रहे होते हैं। फिर हमें ली जीटियान न्यूज़ पे दिखाया जाता है। वो कह रहा होता है हमारी जो नॉर्थ कोरिया है वो बहुत ज़्यादा अबेंडेंट जगह है, हम उधर अपने जगह पे जाके उधर रूइंस में जाके और ज़्यादा पावरफुल बनेंगे। और फिर वो कहता है फ्लूट पोनियम, वो हमारा जो कांग युआन है वो कहता है फ्लूट फोनियम ये कौन सी जगह है। जो मतलब हमारी यूमिन है वो कहती है फ्लूट फोनियम एक Dungeon है जो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, जहाँ पे बहुत सारे पावरफुल पावरफुल मॉन्स्टर्स रहते हैं, जिधर इतने पावरफुल मॉन्स्टर्स हैं हम कह भी नहीं सकते उनकी पावर का लेवल क्या होगा। जो बाकुरा Dungeon है उसका लेवल फाइव स्टार है, मतलब उधर फाइव स्टार डंजन्स के मॉन्स्टर्स होंगे, मतलब वो फाइव स्टार Dungeon है। लेवल हर हर एक Dungeon का एक लेवल होता है। तो हमें ये बताया जाता है जो उधर उधर जो भी बंदा जाएगा बहुत ज़्यादा मुश्किल है, मतलब इम्पॉसिबल है उधर जाके उधर सर्वाइव कर जाए। तो वहाँ पे बहुत सारे बंदों को ढूंढा जा रहा है जो सबसे ज़्यादा पावरफुल हों और वो वहाँ पे जाके सर्वाइव करें और कोरिया का नाम सक्सेसफुली रोशन करें कि हमने भाई रेड, वो रेड करना चाह रहा है। तो हमें नहीं पता कि है ना कोरिया के कौन से कौन से हंटर जाएंगे। तो ऐसा वो यूमिन कह रही होती है और वो कहती है चलो हम लंच कर लेते हैं, बाद में देखेंगे कभी। तो वो सोच रहा होता है हमारा मेन कैरेक्टर कांग युआन कि मुझे नहीं लगता कि हमारे इधर से कोई ज़्यादा पावरफुल एबिलिटी यूज़र है। तो वो कहता है चलो मैं भी टेस्ट देने चलता हूँ एक दिन तीन दिन बाद। तो फिर वो खाना खाते हुए सोच रहा है कि मैं जिस दिन टेस्ट देने क्या पता नहीं मेरा पावर क्या आएगा, सी आएगा डी आएगा। वो अपना लेवल सोच रहा होता है कि मैं कितना पावरफुल आऊँगा। तो ऐसे ही सोच रहा होता है कि है ना मेरा जो मतलब इस साल पता नहीं मेरे टेस्ट में क्या आएगा। वो टीसुआन क्लैन में शायद तक वो ज्वाइनिंग करना चाहता है अपनी जो हमारा यूमिन है, मतलब जो हमारा मेन कैरेक्टर है। तो वो कहता है बाकुरा Dungeon बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, लेकिन मेरे को भी जाने का मन है उसके अंदर, उसके अंदर क्या होगा और कौन से कौन से मॉन्स्टर्स मिलेंगे। तो वो उधर जाके उसको चेक करना चाहता है, उस टेस्ट को पास करेगा, उसका मन है।
वो कहता है तो ठीक है, मैं उधर जाऊँगा और टेस्ट को पास करूँगा। और जो यूमिन है वो कहती है तुम पागल हो क्या, तुम पहले खाने पे फोकस करो, दूसरी चीज़ों पे तो बाद में फोकस भी हो सकता है। फिर युआन कहता है ठीक है मुझे माफ़ करना, मैं खाने पे ध्यान देता हूँ, और वो अपने खाने को फिनिश कर देता है। फिर हमें अगला सीन एक अलग ही जगह का दिखाया जाता है, जो टीसुआ ग्रुप का होता है, उधर के बाहर का सीन दिखाया जाता है, उधर की कंपनी का। फिर हमें दिखाया जाता है जहाँ पे हमारा मेन कैरेक्टर भी आया होता है और वहाँ पे पीछे बहुत ज़्यादा भीड़ होती है और वहाँ पे पीछे बंदा कहता है ए जल्दी आगे चल आगे, और वो बंदा वो जोश में कह रहा होता है, वो कहता है अरे थोड़ा सब्र कर ले, आगे के तो जाने दे, पीछे के तो बाद में चले जाएंगे, युवान कहता है। तो फिर वो बंदा कहता है यंग मैन लगता है मेरे से कोई गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो, मैं गलत समझा तुम्हें। वो बंदा कहता है कि मुझे लगता है कि तुम आज यहाँ पे पहली बार आ रहे हो। वो कहता है हाँ युवान की हाँ तुम सही कह रहे हो, मैं आज यहाँ पे पहली बार ही आ रहा हूँ। और फिर अब वो अपने पास्ट की बातें याद करता है, जो इवोल्यूटेड मतलब बंदे होते हैं, बच्चे होते हैं, उनको ऑर्फनेज पे रखा जाता है, जो बेचारे मतलब मैं भी एक ऑर्फनेज में ही पला बड़ा बच्चा हूँ, इसके कोई मॉम डैड नहीं थे, ऐसा ही वो कह रहा है। तो मैं आज इवोल्यूटेड हुआ हूँ तो मुझे इसका मतलब नहीं पता कि मुझे अब क्या करना चाहिए। और फिर वो बंदा हमारा जो मेन कैरेक्टर वो कहता है तुम गैस करो कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ। वो कहता है मैं गैस कर सकता हूँ, तुम यहाँ पे अपनी वो पावर लेवल चेक करने आए हो। कांग युआन कहता है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, मैं अपना यहाँ पे पावर लेवल चेक करने आया हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे अपना पावर लेवल इस चेक करा के आया हूँ क्योंकि मैं अपना एक हंटर बनना चाहता हूँ। और यही मेरी एक अच्छी न्यूज़ है। हमें वहाँ पे बंदे दिखाए जाते हैं जो हंटरों की चेकअप कर रहे होते हैं, वो यहाँ पे पता लगा रहे होते हैं सबसे पावरफुल हंटर कौन सा है और उसकी पावर लेवल के हिसाब से उन्हें एक अलग अलग बैच में भेज रहे होते हैं। और वहाँ पे जितने भी लोग होते हैं वहाँ पे सारे हंटर्स के वो टेस्ट के लिए आए होते हैं। और जो हमारा मेन कैरेक्टर वो कहता है हाँ मेरे को पता है रिक्रूटमेंट्स है, यहाँ पे मैं पहली बार आया हूँ। और वो बंदा कहता है लगता है हम दोनों ही पहली बार आए हैं। और वो ऐसा कह रहा होता है कि हमें जो रजिस्ट्रेशन ऑफिस है अपना अपडेट करानी है जो अपनी फ़ाइल है, ऐसा वो कहता है। और फिर जो वो बंदा कहता है कि वैसे तो मुझे कोई चिंता नहीं है, मगर मैं एबिलिटी यूज़र हूँ जिसका ब्रूया एबिलिटेड, और मैं नॉलेजमेंट में मेरी एबिलिटी सबसे ज़्यादा आगे है। वो कहता है क्या तुम्हारी एबिलिटी ये है, चलो कोई बात नहीं, हम अपने काम पर ध्यान रहते हैं। और बात करीजिए हमारी वैल्यू की, तो वो तो हमारी रजिस्ट्रेशन के बाद हमारा लेवल बताया जाएगा कि हमारा लेवल क्या है, ऐसा कह के वो एक हाफ हाफ बढ़ता है। और फिर हमें दिखाया जाता है वो कहता है पता नहीं मेरी एबिलिटी किसके साथ मैच करेंगी और मेरी एबिलिटी क्या पावर होगी, उसमें उसमें अलग ही बताता है। तो वो अपनी वो आगे बढ़ता नहीं है, वो वहीं पे खड़ा खड़ा सोचने लग जाता है। तो फिर वो कहता है कि ना वो बंदा कि देखो आगे के लोग जा रहे हैं, चलो तुम भी आगे बढ़ो, और वो उसको धक्का देने लग जाता है। और वो कहता है अपने मन में कि ना वैसे तो मैं इतना स्मार्ट नहीं हूँ, मगर मुझे क्या करना चाहिए इतना, मुझे ये भी नहीं पता। और वो अपने मन में सोच रहा होता है मान लो मान लो मैं एक पावरफुल हंटर बन जाता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ इस वर्ल्ड में, और वैसे ही सोच रहा होता है। और धीरे धीरे जितने भी लोग हैं वो सारे जाने लग जाते हैं। वो कहता है कि ना मुझे धीरे धीरे अपना जो रैंक है उसको राइज़ करना होगा, वरना मैं ऐसे छोटे मोटे बड़े बड़े हंटर से कुट जाऊँगा, ऐसा वो कहता है। तो वो उधर देखता है, उधर के जितने बंदे हैं उसे धकेल रहे होते हैं। और हमें दिखाया जाता है जो है ना एबिलिटी यूज़र्स होता है उनको एक अलग ही जगह पर ले जाया जाता है, उनका चेकअप होता है, उनका ब्लड टेस्ट होता है, जैसे कोरोना की जांच होती है वैसे ही उसका भी होती है। तो हमें दिखाया जाता है उनकी धीरे धीरे जांच होती है और है ना उसकी हर बार हर किसी की तीन जांच होती है। पहली जांच ब्लड टेस्ट, दूसरी जांच आधार कार्ड चेक, और तीसरी जांच उनके मतलब हाँ उनकी पावर को चेंज। काउंटर पे जो लड़की होती है वो कहती है इसका आधार कार्ड अलग दिख रहा है और इसकी शक्ल अलग अलग दिख रही है, इसका नाम सही है और इसका मतलब मगर इसकी शक्ल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो फिर वो कुछ नहीं उसको जाने देती है। पहला उसका पास हो जाता है तो वो सेकंड वाले के पास जाता है, वो अपने स्टेट पॉइंट चेक कराने तो वो वहाँ पे पहुँचता है। फिर वो सेकंड टास्क पे जाता है जहाँ उसको अपना ब्लड टेस्ट कराना होता है। फिर वो ब्लड टेस्ट कराने जाता है तो उसका ब्लड भी ठीक होता है, तो वो मतलब ब्लड टेस्ट वाले एग्ज़ाम भी पास कर लेता है। अब लास्ट बचता है थर्ड टेस्ट, जिसमें उसकी पावर लेवल चेक करा जाएगा, उसकी स्टेट्स चेक, और वो उधर जाने लग जाता है। तो वहाँ पे वो देखता है कि वहाँ पे एक बहुत बड़ी मशीन लगी होती है जिससे उनकी पावर जांच करी जाती है। तो वहाँ पे उस मशीन को देखता है, उसके अंदर उनका हाथ डाला जाता है और उसमें देखा जाता है उनकी पावर लेवल क्या है और उसकी स्किल्स चेक होती है, उसमें कैसी स्किल बताई जाती है। वहाँ पे एक बंदा उछल रहा होता है जो हमारे मेन कैरेक्टर के पीछे होता है, उस पर उसका रैंक बताया जाता है नंबर 140, ये थोड़ा हाई है उधर सब में से। तो वो ऐसे ही वो हंस रहा होता है और खुश हो रहा होता है। वो ऐसे कहता है ये एक कॉम्बैट लेवल का एबिलिटी यूज़र है, ऐसा वो हमारा मेन कैरेक्टर कहता है, जिससे और वो कहता है लगता है मेरा ज़्यादा नहीं 87 तो आ ही जाएगा। वो बंदा उससे कहता है हमारे कांग युआन से कि तुम्हारा ज़्यादा नहीं 87 तो आ जाएगा। वो फिर वहाँ से चल पड़ता है। और फिर हमारा कांग युआन है वो कहता है कि है ना मेरा ज़्यादा पता नहीं हायर और लोअर में क्या अंतर है, मुझे तो कोई भी रैंक मिल जाए मैं तो खुश हूँ, बस मुझे तो अपना टास्क कंप्लीट करना है। फिर हमें दिखा जाता है कांग युआन का भी नंबर आ जाता है। फिर वो अपने हाथ के कपड़े हटा के अपना हाथ डालता है उसके अंदर, तो वो देखता है कि है ना वो पहले तो खुश था, मतलब वो सोच हंटर बन रहा है, तो वो ये भी कंफ्यूज था कि भाई उसका पावर लेवल क्या आएगा और उसका नंबर कितना आएगा, वो कंफ्यूज था। तो वहाँ पे उसकी जो मतलब कुछ बताता ही नहीं उसमें उसका नंबर कितना आया, कुछ भी कुछ भी नहीं बताते। वो उससे पूछती है मेरे कितना नंबर आया। और यहीं पर ये वीडियो एंड हो जाती है। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.